आगे भी रुख करेंगे आपका, लेकिन अब अपने दर्शकों को लेकर लेकर चलते हैं माउंट आबू। कमलेश, बताइए वहाँ पर मौसम कैसा है, कितना टेम्परेचर अभी दर्ज किया गया है, सर्दी कितनी ज़्यादा है वहाँ पर?
देखिए दीपिका, माउंट आबू के मौसम का मिजाज एक बार फिर बदलता हुआ नजर आ रहा है। जहाँ पिछले दिनों हमने देखा था कि माउंट आबू के वादियों में कड़ाके की सर्दी और तापमापी का पारा जमा बिंदु पर है, तो आज यहाँ पर नजारा कुछ अलग नजर आ रहा है दीपिका।
जी।
यहाँ की जो वादियाँ हैं, इन वादियों में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हल्का सा कोहरा है और नक्की झील के किनारे पर जो अरावली की पहाड़ियाँ हैं, इन पहाड़ियों पर हल्की लालिमा छाई हुई है। तो कह सकते हैं कि माउंट आबू के मौसम का मिजाज बदला है और आने वाले दिनों में यह तापमान लगातार गिरता हुआ नजर आएगा। और आज के तापमान की दीपिका बात करें तो माउंट आबू में आज का तापमान दो दशमलव पांच डिग्री यहाँ पर रिकॉर्ड किया गया है।
जी। हम्म।
और मौसम विभाग की माने तो आने वाले जो दिन है वो कहीं ना कहीं कड़ाके की सर्दी के आ, देखने को मिलेंगे। और कड़ाके की सर्दी के बीच जो यहाँ का जो जनजीवन है वो कहीं ना कहीं प्रभावित होता है। मेरे साथ कुछ लोग हैं, इनसे भी बात करते हैं कि आ, कुछ दिनों पहले मौसम अलग था, आज कुछ अलग न रहा। कैसा आप मॉर्निंग वॉक पर निकले हैं, कैसा नजर आ रहा है नजर?
मौसम बहुत अच्छा है, सुहाना मौसम हो रहा है, ठंड पड़ रही है और पहले जितनी ठंड नहीं है पर आज से कुछ ठंड ज़्यादा लग रही है और बढ़िया मौसम रहा है।
आने वाले दिनों में क्या नजर आएगा? यहाँ क्या जो खूबसूरती है, खास करके सर्दी के सीजन में जो बर्फ है कैसी नजर आती है और उसको लेकर के टूरिस्ट कितना रहता है यहाँ पर?
यहाँ पर टूरिस्ट बहुत अच्छा रहता है और माइनस में टेम्परेचर चलता है। दिसंबर एंड के अंदर टेम्परेचर माइनस में रहता है और बढ़िया मौसम रहेगा यहाँ पे।
देखिए देखो दीपिका, ये जो स्थानीय लोग हैं कहीं ना कहीं घरों से बाहर निकलते हैं।
जी।
और एक नज़ारा और दिखाना चाहूंगा इस वक्त जो देखिए यहाँ पर जो स्थानीय लोग घर से बाहर निकले हैं, क्योंकि जो सुबह मॉर्निंग वॉक करने का जो आनंद है कुछ अलग नजर आता है। और जो यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं इस ऐतिहासिक नक्की झील के किनारे पर जो मॉर्निंग वॉक का आनंद है, इस कड़ाके की सर्दी के बीच भी उसका मजा ही अलग नजर आता है।
जी।
जी दीपिका।
बिल्कुल कमलेश, क्योंकि अब पारा लगातार वहाँ पर गिर रहा है और आगे आने वाले समय में आप बता रहे हैं कि अभी तो पारा और गिरेगा और सर्दी और भी ज्यादा बढ़ेगी। रमेश, एक बार फिर से आपका रुख करना चाहूँगी। रमेश, आपने बताया कि वहाँ पर सर्दी बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर बीते कुछ दिनों की बात की जाए तो अब से लेकर।